नमस्कार, फाइटर समाचार में आपका स्वागत है। पेश है आज 8 फरवरी शाम 7 बजे राजस्थान की खास खबरें। वरिष्ठ अध्यापक से व्याख्याता के पद पर चार साल में अटकी पदोन्नति का रास्ता साफ हो गया है। कार्मिक विभाग ने शिक्षा सेवा नियमों में संशोधन की अधिसूचना जारी कर दी। अब पचास हजार शिक्षकों को पदोन्नति हो सकेगी और व्याख्याता के पद भरे जा सकेंगे। साथ ही शिक्षा विभाग की भर्तियों के प्रत्येक प्रश्न पत्र में चालीस फीसदी अंक प्राप्त करने के प्रावधान में बदलाव किया गया है। अब किसी पद के लिए होने वाली भर्ती परीक्षा में चालीस प्रतिशत अंक प्राप्त लाना होगा। शिक्षा विभाग ने पहली बार विशेष शिक्षा के व्याख्याता का पद सृजित किया है। सरकार ने दो हज़ार इक्कीस में शिक्षा सेवा नियमों में संशोधन करते हुए व्याख्याता के पद पर पदोन्नति के लिए यूजी पीजी में समान विषय का नियम लागू किया था। इसे पदोन्नति की प्रक्रिया अटक गई थी, क्योंकि बड़ी संख्या में वरिष्ठ अध्यापक ऐसे थे जिनके यूजी पीजी में अलग-अलग विषय थे। राजस्थान में सत्ता बदलने के साथ केंद्र सरकार की योजनाओं को गति मिलने लगी है। इसी कड़ी में जल जीवन मिशन और स्वच्छ भारत मिशन को लेकर केंद्र और राज्य सरकार के बीच महत्वपूर्ण समीक्षा बैठक हुई। मुख्यमंत्री भजन लाल और केंद्रीय मंत्री गजेंद्र सिंह शेखावत की मौजूदगी में हुई बैठक में हर घर नल से जल के सपने को साकार करने पर मंथन हुआ। साथ ही कार्यों की गुणवत्ता सुनिश्चित करने के लिए थर्ड पार्टी मॉनिटरिंग बनाने की बात हुई। बैठक में मिशन में अनियमितता बरतने वालों पर कड़ी कार्रवाई की निर्देश। मुख्यमंत्री भजनलाल शर्मा ने कहा कि जल जीवन मिशन को राजस्थान में मिशन मोड पर संचालित किया जाएगा। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की मंशा अनुसार सभी पात्र परिवारों को नल से जल देना सुनिश्चित किया जाएगा। उन्होंने जल जीवन मिशन के तहत हर घर जल हर घर नल के सपने को साकार करने के लिए चल रहे प्रोजेक्ट्स को गुणवत्ता व समयबद्धता के साथ पूरा करने के निर्देश दिए। रीट पेपर लीक मामले में जांच के लिए एसओजी की एसआईटी शिक्षा संकुल पहुंची। टीम ने स्ट्रांग रूम में दस्तावेज खंगाले। एसआईटी के एडिशनल एसपी बजरंग सिंह ने बताया कि जांच में कई कमियां रखी गई हैं। इन कमियों को देखते हुए टीम को दोबारा आना पड़ा। बजरंग सिंह ने बताया कि रीट पेपर लीक को लेकर कई आरोप लगे थे, जिस कारण से पेपर लीक हुए, क्या कमियां रही उसकी जांच बाकी है। इसकी जिम्मेदारी मुझे दी गई है, इसलिए हर पहलू पर दोबारा से काम किया जा रहा है। एडिशनल एसपी ने बताया, शिक्षा संकुल पूछताछ करने के लिए आए थे। पूरा में हुई जांच में कई सबूतों पर काम नहीं किया गया, जबकि काम होना चाहिए था। उन कमियों को पूरा करने के लिए टीम मौके पर आई है, लोगों से पूछताछ की है। जो पहले गिरफ्तार हो चुके हैं उनके अलावा कई और लोग भी हैं जिनको संदेह का फायदा देकर छोड़ रखा था, उन लोगों से भी पूछताछ की जाएगी।
कोटा जिले में 15 साल की लड़की से रेप के मामले में आरोपी को 14 साल जेल की सजा सुनाई गई है। आरोपी पीड़िता को उसके मामा के घर से ले गया था। छह साल पुराने मामले में कोर्ट ने फैसला सुनाया है। विशिष्ट लोक अभियोजक धीरेन्द्र चौधरी ने बताया कि आरोपी 26 वर्षीय भोजराज निवासी असनावर झालावाड़ को 14 साल जेल व उनतीस हजार रुपये का जुर्माना लगाया है। आरोपी ने पीड़िता को करीब साढ़े तीन साल तक अपने साथ रखकर रेप किया था। पीड़िता के मामा ने 1 अक्टूबर 2017 को अनंतपुरा थाने में दी शिकायत में बताया था कि उसकी 15 साल की भांजी गांव से मेरे पास कोटा रहने आई थी। 29 सितंबर को बिना बताए कहीं चली गई। पुलिस ने 8 जनवरी 2021 को नाबालिग को दस्तयाब कर आरोपी को गिरफ्तार कर कोर्ट में चालान पेश किया। सरकारी स्कूलों में पढ़ने वाले बच्चों को अब शिक्षा विभाग पासबुक की जगह प्रश्न बैंक उपलब्ध करवाने जा रहा है। इसमें बोर्ड परीक्षा से पहले शेष बचे दिनों में इन प्रश्न बैंकों के माध्यम से विद्यार्थी शिक्षकों के मार्गदर्शन और सहायता से पाठ्य पुस्तक में से उत्तर खुद तैयार करेंगे। ये पैटर्न विद्यार्थियों में विषय की ठोस समझ विकसित करने के बाद मौलिक प्रकार से अपना जवाब देने की क्षमता और कौशल को बढ़ावा देगा। शिक्षा मंत्री मदन दिलावर ने शासन सचिवालय में प्रदेश के सरकारी स्कूलों में अध्ययनरत विद्यार्थियों की बोर्ड परीक्षाओं की तैयारी के लिए राजस्थान स्कूल शिक्षा परिषद की ओर से तैयार करवाए गए प्रश्न बैंक का विमोचन किया। इस बार प्रदेश में 10वीं और 12वीं कक्षा के छात्र छात्राओं को परीक्षाओं से पहले तैयारी और अभ्यास के लिए अलग-अलग विषयों के प्रश्न पत्र उपलब्ध करवाए जा रहे हैं। देश में फिर किसान आंदोलन की सुगबुगाहट तेज हो गई है। किसान संगठनों ने 13 फरवरी को ट्रैक्टरों के साथ दिल्ली के जंतर मंतर पर कूच करने का ऐलान किया हुआ है। हरियाणा और पंजाब में किसान ट्रैक्टर मार्च निकाल रहे हैं। किसानों के इस ऐलान के बाद सरकार की मुश्किलें बढ़ गई हैं। 13 फरवरी से पहले ही पुलिस प्रशासन ने भी सख्ती बरतनी शुरू कर दी है। बॉर्डर पर किसानों से निपटने के लिए प्रशासन ने तैयारियां शुरू कर दी हैं। हरियाणा पंजाब के शंभू बॉर्डर पर अंबाला प्रशासन द्वारा बैरिकेडिंग के साथ साथ कंटीली तारों का प्रबंध किया गया है। यही नहीं, पुलिस प्रशासन ने किसानों पर दबाव बनाना शुरू कर दिया है। किसानों को नोटिस देने के साथ साथ सख्त चेतावनी भी दी गई है। अंबाला जशनदीप सिंह रंधावा ने कहा कि बिना प्रशासन की अनुमति के किसान आंदोलन में भाग न ले, अन्यथा कानूनी कार्रवाई की जाएगी। राजस्थान में तिरासी फिटनेस सेंटर 1 अक्टूबर 2024 से बंद हो जाएंगे, क्योंकि सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्रालय की ओर से 12 सितंबर 2023 को एक गजट नोटिफिकेशन जारी किया गया था। इसमें ऑटोमेटिक टेस्टिंग स्टेशन स्थापित करने की बात कही गई है। इसके तहत राजस्थान में दो एटीएस स्टेशन स्थापित हो चुके हैं, जिसमें से एक जयपुर में सेंटर शुरू हो चुका है। अभी तक आठ राज्यों में सैंतीस सेंटर शुरू हुए हैं। इसमें सबसे ज्यादा 25 सेंटर अकेले गुजरात में काम कर रहे हैं। इसके अलावा छत्तीसगढ़, उत्तराखंड, राजस्थान, दिल्ली, बिहार, झारखंड, उत्तर प्रदेश जैसे राज्यों में सेंटर शुरू हो चुके हैं। एटीएस सेंटर के शुरू होने से सबसे बड़ा लाभ, अब आप जिस राज्य में होंगे वहां पर ही अपने वाहन की फिटनेस जारी करा सकेंगे। इसके लिए आपको अपने स्थानीय फिटनेस सेंटर पर जाने की जरूरत नहीं होगी।
सवाईमाधोपुर जिले के गंगापुर सिटी में घर के पास बने बोरवेल में गिरी महिला को 10 घंटे चले रेस्क्यू ऑपरेशन के बाद भी नहीं बचाया जा सका। अब बॉडी निकालने के लिए एसडीआरएफ और एनडीआरएफ की टीमें बोरवेल से 130 फीट दूर से खुदाई करेंगी। घटना गुडला गांव की है। डिप्टी संतराम मीना ने बताया कि बैरवा ढाणी की 25 वर्षीय मोनाबाई पत्नी सुरेश ने खुले बोरवेल में गिरने की जानकारी मिली थी। बोरवेल के पास विवाहिता के चप्पल मिलने पर ग्रामीणों ने पुलिस को सूचना दी थी। एडीएम हरिराम मीणा ने बताया कि सूचना के बाद रेस्क्यू के इंतजाम शुरू कर दिए गए थे। शाम तक टीमें मौके पर पहुंच गई थी। मौके पर ऑक्सीजन के भी इंतजाम किए गए थे। रेस्क्यू ऑपरेशन आज सुबह तक चला। जयपुर, जोधपुर और अजमेर डिस्कॉम के बिजली कनेक्शन की नेट मीटरिंग से अब एक मेगावाट तक के रूफ टॉप सोलर प्लांट जुड़ सकेंगे। अब तक 500 किलोवाट तक के ही कनेक्शन नेट मीटरिंग से जुड़ पाते थे। अब बड़े कनेक्शन सोलर प्लांट से ज़्यादा बनी बिजली डिस्कॉम के ग्रिड में डाल सकते हैं और महीने में कभी भी उसको नेट मीटरिंग के जरिए ले सकते हैं। इससे कमर्शियल व इंडस्ट्रियल कनेक्शनों को डिस्कॉम की महंगी बिजली से राहत मिल सकेगी। राजस्थान विद्युत विनियामक आयोग यानी आरईआरसी के इस फैसले से ग्रुप हाउसिंग और कमर्शियल बिल्डिंग के साथ ही इंडस्ट्रियल कनेक्शनों को भी सीधा फायदा होगा। यानी एक मेगावाट तक के सोलर प्लांट के कनेक्शन पर बनी ज्यादा बिजली अब डिस्कॉम को दी जा सकेगी। इंडस्ट्रियल कमर्शियल कनेक्शनों पर डिस्कॉम की बिजली पाँच से दस रुपये प्रति यूनिट पड़ती है। भजनलाल सरकार ने छात्राओं को कम फीस में पास ही सरकारी कॉलेज में पढ़ने की पहल की है। सरकारी कॉलेजों में बीएससी, बीए, बीकॉम प्रथम वर्ष के प्रवेश लेने वाली महिलाओं के लिए 30 सीटें आरक्षित रहेंगी। यानी सह शिक्षा कॉलेजों में दो लाख पचास हजार में से पचहत्तर हजार सीटों पर महिलाओं को प्रवेश मिल सकेगा। यह नियम सत्र 2024-25 से ही लागू होगा। उच्च शिक्षा ग्रुप थ्री विभाग ने समस्त प्राचार्यों को आदेश जारी किए हैं। दूसरी ओर राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 के तहत कॉलेजों को नैक की मान्यता लेना अनिवार्य होगा। उच्च शिक्षा विभाग की ओर से 100 दिवसीय कार्य योजना में 19 सरकारी कॉलेजों को national assessment and accreditation council की मान्यता लेना शामिल किया गया है, जिससे छात्र छात्रा सुविधाओं के हिसाब से पहचान कर प्रवेश ले सकेगा। पंजाब के स्कूलों में अब स्टूडेंट्स को हफ्ते में एक बार मिड डे मील में केले की जगह मौसमी फल खाने को दिए जाएंगे। इन फलों में किन्नू, अमरूद, लीची, बेर, सेब व आम शामिल हैं। इसका आगाज 12 फरवरी से होगा। इस चीज़ को अब मिड डे मील के मेन्यू में शामिल किया गया है। इसके लिए शिक्षा विभाग की तरफ से आदेश जारी कर दिए गए हैं। हालांकि अप्रैल से शुरू होने वाले नए सेशन में इस संबंधी मौसमी फलों की उपलब्धता के हिसाब से आदेश जारी किए जाएंगे। इससे पहले जनवरी में केला देने का फैसला लिया गया था। सर्दी की छुट्टियां होने से प्रोजेक्ट सिरे नहीं चढ़ पा रहा था। स्टूडेंट्स को मौसमी फल देने का फैसला सीएम भगवंत मान की अगुवाई में हुई मीटिंग में लिया गया है। इसके पीछे कोशिश यह भी है कि स्थानीय फल उत्पादकों को भी लाभ हो सके, साथ ही स्टूडेंट्स की सेहत का ख्याल रखा जाए।